नमस्कार दोस्तों, आपका फिर से स्वागत है आपके अपने एजुकेशनल चैनल में। आज मैं आपके सामने फिर से लेकर आया हूँ कुछ और इंपॉर्टेंट TGT BIOLOGY और PGT BIOLOGY के भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस जो प्रीवियस ईयर्स के पेपर पर आधारित हैं। तो चलिए बिना समय गवाए शुरू करते हैं। First question is for its activity carboxy peptidase requires. तो कार्बोक्सी पेप्टिडेज को क्या चाहिए होता है अपनी एक्टिविटी के लिए, यानी कि वो एक्टिविटी स्टार्ट करे इसके लिए उसे कौन सा इनमें से जो है एलिमेंट चाहिए होता है? Copper, zinc, iron, niacin. Okay so friends, बहुत से फ्रेंड्स बोलते हैं कि हिंदी में इनको चाहिए, लेकिन मैं कहता हूँ कि आप इंग्लिश में जितना आदत डालेंगे ना उतना आपके लिए बेहतर रहेगा, क्योंकि जो वैलिडेट आंसर होता है आपका वो इंग्लिश का माना जाता है हिंदी के बजाय। ठीक है, हिंदी मीडियम हो इंग्लिश मीडियम हो उससे कुछ नहीं होता, इसमें काफ़ी इतनी कोई बहुत ग्रामेटिकल आप लोगों को नहीं देखना होता है साइंस में। ठीक है, तो कोशिश कीजिए और आप लोग आराम से इसको कर लेंगे। तो एक्टिविटी के लिए जो कार्बोक्सी पेप्टाइड एंजाइम है, ठीक है, इसकी एक्टिविटी के लिए इसको जिंक की आवश्यकता होती है। सो राइट आंसर हो गया हमारा zinc. Next question, winter sleep is known as. So winter sleep is known as, बहुत ही इजी क्वेश्चन यह आया है, तो ये इसे कहा जाता है हाइबरनेशन। ठीक है, हाइबरनेशन यानी कि जिसमें आप जितने भी, ठीक है, जानवर हैं वो अपना, आपको पता होगा कि छः महीने या साल छः महीने के लिए ऐसे या उससे ज़्यादा महीने के लिए, ठीक है, एक गुफा में या एक ऐसी जगह में रहते हैं, ठीक है, जहाँ पर वो ठंड से बच सकें। नेक्स्ट क्वेश्चन, सो आपको थर्ड क्वेश्चन में जो है करेक्ट स्टेटमेंट चुनना है। ठीक है दोस्तों, आपका समय बताने के लिए मैं कोई भी फालतू इसमें चीज़ें ऐड नहीं करता हूँ, ठीक है, ताकि क्वेश्चन आप लोग के ज़्यादा से ज़्यादा कवर हो सके। सो करेक्ट स्टेटमेंट इसमें जो है वो यही है कि dioecious organism are seen only in plants and animals. Plants और एनिमल्स में ही जो है डायोसियस ऑर्गेनिज्म मिलते हैं। ठीक है, अगर आप अन्य ऑप्शंस को देखेंगे पॉज करके तो आपका आंसर बिल्कुल सही मिलेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, सो पीडीएफ में थोड़ा सा प्रॉब्लम है, थोड़ा सा एडजस्ट कीजिएगा इसमें। In plants a common symptom caused by deficiency of P K C A and M G. ठीक है, फास्फोरस, पोटेशियम, कैल्शियम और मैग्नीशियम की डेफिशिएंसी से क्या होता है प्लांट्स में? ठीक, कॉमन सिम्टम है ये। तो कॉमन सिम्टम में आता है appearance of dead necrotic spots. जी हाँ, डेड नेक्रोटिक स्पॉट्स में पाए जाते हैं। किसी एक का भी कभी क्वेश्चन आपसे पूछ लेता है, जैसे फॉस्फोरस पूछ लेगा, पोटेशियम या कैल्शियम, मैग्नीज का बहुत आता है, तो इसको आप ध्यान रखिएगा कि डेड नेक्रोटिक स्पॉट्स पाए जाएँगे आपके, और ये लीफ में मेनली मिलते हैं प्लांट की। Next question is ureter of male frog carries. अगर मेल फ्रॉग की बात करें तो उनका आ, क्या वो कैरी करता है, ठीक है, यूरेटर में इसमें होता है यूरिन एंड स्पर्म्स भी होते हैं यूरेटर में इनके, ठीक है, जो एक थोड़ा सा अलग करेक्टरिस्टिक है। नेक्स्ट क्वेश्चन, सो कुछ इजी क्वेश्चन भी आते हैं एग्जाम में, आप लोगों को पता है कि which one of the following is first national park of India. तो फर्स्ट नेशनल पार्क आपका है कॉर्बेट नेशनल पार्क, ठीक है, जिसे हेली नेशनल पार्क के नाम से पहले बनाया गया था।
नेक्स्ट क्वेश्चन काफ़ी इंटरेस्टिंग ही था, ठीक है, कि chlorophyll is, chlorophyll A is found in all. तो क्लोरोफिल ए की बात कर रहा है, ठीक है, क्लोरोफिल ए मेनली इस तरह से लिखा जाता है, क्लोरोफिल ए जो है सभी में मिलता है, किसमें मिलता है? देखिए बहुत इंटरेस्टिंग ये क्वेश्चन था, बहुत से फ्रेंड्स ने लास्ट में इसको गलत किया था, ठीक है। राइट आंसर पहले बता देता हूँ कि ऑक्सीजन लिबरेटिंग फोटोसिंथेटिक प्लांट, जितने भी फोटोसिंथेटिक प्लांट हैं जो ऑक्सीजन को लिबरेट करते हैं फोटोसिंथेसिस के दौरान, ठीक है, उनमें ये मिलता है, ठीक है। एल्गी ऑप्शन ऑटोट्रॉप्स में बहुतों ने लगाया था आंसर, हायर प्लांट्स, ठीक है, तो इसको आप लोग जो है कंफ्यूज नहीं करना है, ठीक है, ऑटोट्रॉप एल्गी में, क्योंकि यहाँ पे जितने भी आपके ऑक्सीजन लिबरेटिंग प्लांट्स होंगे जो, क्योंकि वो फोटोसिंथेसिस करते होंगे इसलिए तो ऑक्सीजन लिबरेट करेंगे। सो राइट आंसर हो जाएगा आपका फर्स्ट वन। किंगडम से रिलेटेड एक क्वेश्चन है, ठीक है, आपको अच्छे से पढ़ना ही है। अगर आप लोग इस पर और ज़्यादा नोट्स वगैरह चाहते हैं तो मैं उसकी भी वीडियो बना दूंगा। So which of the following kingdoms include unicellular eukaryotes? Unicellular eukaryotes की बात कर रहा है, तो यूनिसेलुलर यूकैरियोट्स पाए जाते हैं आपके प्रोटिस्टा में। So right answer is A. Next question है the blood barrier, sorry the blood brain barrier, ठीक है, यानी द ब्लड ब्रेन बैरियर मतलब इसमें हाँ ब्लड सप्लाई नहीं होगा ब्रेन को, ठीक है, is anatomically related to the formation of tight junction between adjacent capillary endothelial cells, बिल्कुल सही है। Consist of both anatomical and physiological factors, बिल्कुल होता है। Regulates to some extent the passage of substances from blood to the interstitial fluid of the brain. So सभी ऑप्शन यहाँ पे सही हैं, okay, right answer is all of the above. Next question is the tissue of highest total glycogen content. तो सबसे ज़्यादा ग्लाइकोजन कंटेंट किस में होता है? तो सबसे ज़्यादा ग्लाइकोजन जो होता है वो आपकी मसल्स में होता है इनमें से, ठीक है। Next question is haemopoietic in embryo is, so haemopoietic embryo में जो होता है उसे कहा जाता है योक सैक, ठीक है, एम्ब्रियो में जो योक सैक है वो हीमोपोइटिक होता है। This is also an important question, the most primitive fossils of horse. तो हॉर्स का सबसे पुराना फॉसिल्स, ठीक है, इस तरह का क्वेश्चन आपने देखा होगा कि लेक्चर के एग्जाम पे भी आया हुआ है, ठीक है, जिसमें प्रिमिटिव ऑफ लायन पूछा गया था। तो यहाँ पे जो आपका राइट आंसर है वो है इओहिपस। इओहिपस जो है प्रिमिटिव फॉसिल्स है हॉर्स का। नेक्स्ट क्वेश्चन फोटोसिंथेसिस रिलेटेड है, काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, बहुत बार आता है इस तरह के question. Dark reaction, okay, of photosynthesis is found in, तो डार्क रिएक्शन किस में मिलती है, ठीक है, तो डार्क रिएक्शन याद कर लीजिए स्ट्रोमा आउटसाइड लैमेले, ठीक है, हमेशा ये क्या इसमें होगी, डार्क रिएक्शन स्ट्रोमा में होती है, लाइट रिएक्शन होती है आपकी ग्रेना में। तो ऐसे एक को भी आप याद करेंगे तो दूसरा आपको अपने आप ही याद हो जाएगा automatically. So dark reaction stroma DS करके याद कर सकते हैं।
इसमें थोड़ा सा इसमें जूम ज़्यादा नहीं हो पाएगा, थोड़ा आपका एडजस्ट करना होगा, लेकिन क्वेश्चन अच्छा है। A young infant may be feeding entirely on mother's milk which is white in color, but the stools which the infant passes out are always yellowish. What is this yellow color due to? बहुत ही इंटरेस्टिंग क्वेश्चन है कि छोटा बच्चा वो हमेशा जो है अपनी माँ का ही दूध पीता है, ठीक है, आ, जो कि सफ़ेद कलर का होता है ऑब्वियसली, लेकिन आ, जो स्टूल पास करता है, ठीक है, वो येलोइश क्यों होता है, ठीक है। इसका बहुत ही सिंपल सा आंसर है कि जो उसका बाइल पिगमेंट है, ठीक है, bile pigments pass through bile juice, ठीक है, बाइल पिगमेंट जो है पास थ्रू होता है बाइल जूस से। आपको पता है कि ये बाइल जूस जो है हमारे फैट्स के, अ, जो है, अ, डाइजेशन में बहुत ज़्यादा हेल्प करता है, ये फैट ग्लोब्यूल बनाता है, ठीक है। और कभी-कभी इसका इस तरह से क्वेश्चन आता है कि ऐसा, आ, एक पिगमेंट बताइए जो एंजाइम नहीं है फिर भी जो है ब्रेकडाउन में हेल्प करता है, इस तरह से भी क्वेश्चन इसका बनता है, ठीक है। बहुत ही इंपॉर्टेंट ये टॉपिक है लीवर के बाइल जूस जो उसको सीक्रेट करता है लीवर, ठीक है। Next question, next question is also interesting, which one does not differ in Escherichia coli and Chlamydomonas. Chlamydomonas और ई कोलाई में क्या डिफर नहीं होता है, तो इनकी जो सेल मेम्ब्रेन है वो आपको सेम मिलेगी, ठीक है, ई कोलाई और क्लेमाइडोमोनास की। This is also very important questions. The three codons causing chain termination, तीन कोडोन है जो चेन टर्मिनेशन यानी चेन समाप्ति पे जो, आ, यूज होते हैं, ठीक है, वो है आपके U A G, U G A और U double A. Important question है, इसको आप ज़रूर कंसिडर कीजिएगा। और कमेंट बॉक्स में आप लोग तैयारी कर रहे हैं तो ये बताइएगा कि स्टार्टिंग कोडोन, ठीक है, स्टार्टिंग कोडोन्स के आप लोग जो है नाम लिखेंगे प्लीज़, इसको जो है आप लोग ज़रूर, आ, ऑप्शन ज़रूर बताइएगा। और वीडियो कैसा लग रहा है आपको ये भी बताइएगा, ठीक है। अगर अच्छे क्वेश्चन आंसर लग रहे हैं तो आगे भी मैं इनको रिपीट करता रहूँगा, आप लोगों के लिए लेकर आऊँगा। Next question, which one is an organelle within an organelle, ठीक है, बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है, एक ऑर्गेनली एक ऑर्गेनली के अंदर है, ठीक है। तो यहाँ पर जो, अ, राइट आंसर है वो है आपका राइबोसोम, ठीक है। राइबोसोम आपको पता है कि इसी ई आर एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम के साथ में होता है, ठीक है। अभी स्ट्रक्चर अगर आपने देखा हो, ठीक है, एक रफ होता है एक स्मूथ होता है, तो रफ में क्या होंगे, एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम भी होते हैं, मतलब सॉरी राइबोसोम भी पाया जाता है रफ एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम में। Next question is during pregnancy one of the following is excreted, ठीक है, प्रेगनेंसी के दौरान क्या एक्सक्रीट होता है, तो एच सी जी जो है एक्सक्रीट होता है, ठीक है। बाकी जो है तीनों ये हॉर्मोन्स हैं।
फंजाई क्लासिफिकेशन से संबंधित भी आपको क्वेश्चंस करने होते हैं, तो इसमें देखिए फंजाई इम्परफेक्टी, ठीक है, फंजाई इम्परफेक्टी कौन सी क्लास है, यानी कि which class of fungi is called, किसको कहते हैं, ठीक है, तो वह आपकी ड्यूटेरोमाइसिटीज। आपको पता है इम्परफेक्टी मीन्स कि इनमें जो है सेक्सुअल रिप्रोडक्शन एब्सेंट होता है। Okay, next is, next question is intensely lactating mothers do not generally conceive due to, okay, जब इंटेंशनली अगर कहा जाता है कि जो बच्चे को दूध पिलाने माएँ हैं वो कंसीव नहीं करती हैं, क्योंकि क्या होता है कि जो आ, सब सप्रेस हो जाते हैं, जो गोनेडोट्रोपिन होते हैं, ठीक है, हार्मोन जो गोनेड से निकलते हैं उनका सप्रेशन हो जाता है। So right answer is first one, ठीक है। So that's why this is the reason that why lactating mothers generally, generally अगर ऐसा कोई uh, इसमें अभी तक इसका प्रूफ नहीं है, ठीक है, कि ऐसा नहीं होगा, लेकिन जनरली जो है they are not conceive. So I hope you are like these questions. If you find any confusion, okay, और आपको कुछ भी कहना है तो आप लोग कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा मुझे, और वीडियो अच्छा लगे तो लाइक शेयर सब्सक्राइब कीजिएगा। और किसी भी तरह की अगर आप टीचिंग की तैयारी कर रहे हैं, किसी भी एग्ज़ाम की तैयारी कर रहे हैं, तो ये चैनल आपके लिए बहुत ही बेहतर है। इसको सब्सक्राइब कीजिएगा, लाइक कीजिएगा और अपने फ्रेंड्स में भी शेयर कीजिएगा। तो मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में, और इस वीडियो को अगर आप लोग बताइएगा कि कैसा लग रहा है और इसके बारे में और बातें करेंगे, आगे भी क्वेश्चन मैं आपको देता रहूँगा इस तरह के। तो मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में। Thank you.